सो फ्रेंट आज में most requested topic पर वीडियो लेकर आया हूँ कि fuse घर पर कैसे बनाते हैं तो फ्रेंट घर पर fuse बनाना बहुत ही easy है इसके लिए हम बिजली बॉम में से बारूत को निकालेंगे आप कोई भी waste cracker में से बारूत को निकाल सकते हो तो सबसे पहले बिजली बॉम के उपर जो मिटी होती है उसे हम fake देंगे और अंदर का बारूत हम एक plate में इखटा करेंगे कुछ इसी तरीके से हम सभी crackers में से बारूत को निकाल देंगे तो फ्रेंट यहापे मैंने कुछ इतना बारूत निकाल दिया है अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से mix कर देंगे तो अब आप देख सकते हो हमारा बारूत एक दम liquid form में हो गया है next हम एक मोटा धागा लेंगे और इस पर हम इस बारूत को लपेट देंगे कुछ इस तरीके से तो फ्रेंट्स आप देख सकते हो कुछी मिन्टों में धागे पर बारूत चिपक गया है अब हम इसे धूप में सुखने के लिए छोड़ देंगे और कुछ इसी तरीके से हम बहुत सारे fuse बना करके रेडी कर देंगे अब आप देख सकते हो मैंने कुछ इस ट्रैप का जुगाट बनाए fuse को सुखने के लिए तो एक दिन के बाद हमारी fuse एकदम अच्छे से सूख करके रेडी हो गई है अब आप अपने requirement के हिसाब से इसे किसी भी size में cut कर सकते हो तो चलो फ्रेंच मैं आपको इसे जला करके दिखाता हूँ तो फ्रेंच देखाना ये एकदम market के fuse की तरह वर्क हुआ तो फ्रेंच साना एक fuse बनाना एकदम easy और ऐसे क्रैकर्स के related वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना और अगर आपको इस आइडिया अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक भी जरूर से कर देना मिलते हैं आपको नेक्स वीडियो में थैंक्स फर वाचिंग